हलो दोस्तों आप सभी का फिर से मेरे यूटूब चैनल पर स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में आप से जेनरल नोलेच के कुछ महत्कुन सवाल पूछे जाएंगे जिनका जवाब आप लोगों को नीचे कॉमेंट बोक्स में देना है दोस्तों अगर आप कोई परत्यों की परिछा की तैयारी कर रही हो तो आप लोगों के लिए ये सवाल भहुत ही नोलेचफुल होंगे तो अगर आप लोगों ने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें और वेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरे जितने भी वीडियो को मैं यूटूबर डालों उनके अपडेट आपको रोजाना मिलते रहें तो चलिए श्टार्ट करते हैं सवाल नमबर एक हाथी का उत्सव कहां मनाया जाता है तो इस सवाल का सही जवाब है जैपूर में सवाल नमबर दो किस ब्रिक्ष को काटने पर बच्चों की तरह आवाज करता है तो आपके इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा मेट्रिक का पेर सवाल नमबर तीन जीलों की नगरी किसे कहा जाता है तो इस सवाल का सही जवाब होगा उदैपूर को सवाल नमबर चार कौन सी सबजी खाने से तीन सो से अधीक बिमारी ठीक हो जाती है तो इस सवाल का सही जवाब होगा सहजन सवाल नमबर पांच चाय की खोज किस देश में हुई थी तो इस सवाल का सही जवाब होगा चीन देश में सवाल नमबर चे सबजीयों की रानी किसे कहा जाता है तो इस सवाल का सही जवाब होगा मिर्च को सवाल नमबर साथ ओट बिना पानी पिये कितने दीनों तक जीवित रह सकता है तो इस सवाल का सही जवाब होगा 6 महिने तक सवाल नमबर आठ विद्यूत बल्व के अंदर कौन सी गैस भड़ी जाती है तो इस सवाल का सही जवाब होगा आडगन गैस सवाल नमबर नो कौन सी सबजी खाने से खून बरता है तो इस सवाल का सही जवाब होगा पालक की सबजी सवाल नमबर दस पहारों की मल्ली का किसे कहा जाता है तो इस सवाल का सही जवाब होगा मेतर हाट को सवाल नमबर ग्यारा भारत की राष्टिय नदी कौन सी है तो इस सवाल का सही जवाब होगा गंगा नदी सवाल नमबर बारा बाईक का अविस्कार किस देश में किया गया था तो इस सवाल का सही जवाब होगा जर्मनी में सवाल नमबर तेरा भारत में सबसे बाद में सुरियास्त कहां होता है तो इस सवाल का सही जवाब होगा गुजरात में सवाल नमबर चौदा भारत का राष्टिय रंग कौन सा है तो इस सवाल का सही जवाब होगा के शर्या रंग सवाल नमबर पंदरा शरीर का कौन सा अंग जो आग में नहीं जलता है तो इस सवाल का सही जवाब होगा नाखुन सवाल नमबर सोला किस देश में चिंगम खाना जुड में है तो इस सवाल का सही जवाब होगा सिंगापुर में सवाल नमबर सत्रा भारत के किस राज में कुत्ते का मंदिर है तो इस सवाल का सही जवाब होगा च्छतिस गढ़ में सवाल नमबर अठारा भारत के किस परधान मंतरी ने तीन साधी की थी तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा राजिव गांधी ने सवाल नमबर उन्नीस बुर्ज खलीफा बनाने में लगभग कितने बर्स का समय लगा था तो इस सवाल का सही जवाब होगा पांच साल आपका अंतिम सवाल है सवाल नमबर बीस किस देश में भाई बहन आपस में साधी कर लेते हैं दोस्तों इस सवाल का जवाब देने के लिए आपको फाइव सेकेंड मिलते हैं अगर आपको इसका जवाब पता है तो प्लीज कॉमेंट में बताईए तो आपके इस सवाल का सही जवाब होगा भारत के 36 गड़ राज के आदिवासी समाज के लोग तो दोस्तों ये सवाल आपके लिए है मनुस्त के किस अंग में तेजाब पाया जाता है इसका जवाब आप लोग कॉमेंट बॉक्स में दीजे तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो थोड़ा से भी अच्छी लगी हो नोलेज फूल लगी हो तो प्लीज इसे लाइक कीजे और अपने दोस्तों और परिवारों में सेयर कीजे और इसी परकार के वीडियो को देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे योगी मैं इस परकार के वीडियो हर रोज लाता रहता हूँ तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यू